हेलो गाइस, स्वागत है आपका spoken English 07 YouTube channel पे। आज की वीडियो में मैं आपके लिए 40 से अधिक daily use important word meaning लेकर के आया हूं और वीडियो को अंत तक के देखना, क्योंकि वीडियो के अंत में मैं आपसे शेयर करूंगा कि कैसे आप इन सभी वर्ड्स को बड़ी आसानी के साथ याद कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी चीज़ कहना चाहूँगा कि I am not an English teacher, I am just an English learner, just a beginner like you. तो अगर आप मेरे साथ इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज का हमारा पहला वर्ड है डिक्टेट। डिक्टेट, डिक्टेट, डिक्टेट का मतलब होता है बोलकर लिखाना। डिक्टेट, बोलकर लिखाना। नेक्स्ट वर्ड है स्नब। स्नब, स्नब का मतलब होता है डांटना या कोई महत्व न देना। डांटना या कोई महत्व न देना। क्रीप, क्रीप, क्रीप का मतलब होता है रेंगना। क्रीप, रेंगना। क्रॉल, क्रॉल, क्रॉल का मतलब होता है धीरे धीरे चलना, हाथ और पैरों के बल। आप देखे होंगे किसी बच्चे को जो हाथ और पैरों के बल चलता है धीरे धीरे, तो उसको इंग्लिश में बोलते हैं क्रॉल। रोम, रोम, रोम का मतलब होता है इधर उधर भटकना। रोम, इधर उधर भटकना। स्ट्रोल, स्ट्रोल, ध्यान से समझिएगा, प्रोनाउंसिएशन को ध्यान से समझिएगा। स्ट्रॉल नहीं बोलते हैं, यहाँ स्ट्रोल बोलते हैं। स्ट्रोल का मतलब होता है टहलना या चहलकदमी। कन्विंस, कन्विंस, कन्विंस का मतलब होता है मनाना और दूसरा मीनिंग होता है इसका यकीन दिलाना। कन्विंस, मनाना या यकीन दिलाना। स्टमर, स्टमर, स्टमर का मतलब होता है हकलाना। प्रोनाउंसिएशन में कई सारे लोगों को कन्फ्यूजन होगी कि यहाँ स्टमर क्यों नहीं पढ़े। मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इंग्लिश लैंग्वेज में आर ज़्यादातर जगह पे साइलेंट हो जाता है, आर का प्रोनाउंसिएशन होता ही नहीं है। तो यहाँ उसी तरह से है स्टमा, स्टमा का मतलब हकलाना। फम्बल, फम्बल, फम्बल का मतलब होता है टटोलना या गड़बड़ाना। टटोलना या गड़बड़ाना। परमिट, परमिट मंजूरी देना। परमिट का मतलब मंजूरी देना। Initiate, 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 initiate का मतलब होता है पहल करना। पहल करना, इनिशिएट पहल करना।
बौद्ध, बौद्ध, बौद्ध का मतलब होता है परेशान करना। बौद्ध परेशान करना। खंडेम, खंडेम, खंडेम का मतलब होता है निंदा करना। खंडेम निंदा करना। ट्विंकल, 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 ट्विंकल का मतलब होता है टिमटिमाना। ट्विंकल टिमटिमाना। लेसन, लेसन, लेसन का मतलब होता है घटाना या कम करना। लेसन घटाना या कम करना। यौन, यौन, यौन का मतलब होता है उबासी लेना या जमाही लेना। यौन उबासी या जमाही लेना। स्नोर, स्नोर, स्नो का मतलब होता है खर्राटे लेना। स्नोर खर्राटे लेना। इमज, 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 इमज का मतलब होता है उभरना या निकलना। इमज उभरना या निकलना। हेल, हेल, हेल का मतलब होता है जय जयकार करना या दूसरा इसका मीनिंग होता है ओले गिरना। हेल जय जयकार करना या ओले गिरना। ड्रिजल, ड्रिजल का मतलब होता है बूंदाबांदी होना। बारिश होती है जब धीरे धीरे बारिश टिप टिप होती है, बूंदाबांदी होती रहती है, तो उसको हम लोग ड्रिजल बोलते हैं। बूंदाबांदी होना, ड्रिजल बूंदाबांदी होना। फ्लो, फ्लो, फ्लो का मतलब होता है बहना और यह वर्ड पानी बहने के लिए यूज किया जाता है। ब्लो, ब्लो का मतलब होता है बहना। यह वर्ड हवा बहने के लिए यूज किया जाता है। इस वर्ड का दूसरा मीनिंग होता है फूंक मारना। ब्लो बहना या फूंक मारना। इम्पेल, इम्पेल, इम्पेल का मतलब होता है उत्तेजित करना। इम्पेल उत्तेजित करना। कंपेल, कंपेल का मतलब होता है मजबूर करना। कंपेल मजबूर करना। डिसीव, डिसीव, डिसीव का मतलब होता है धोखा देना। डिसीव धोखा देना। क्वेंच, क्वेंच, क्वेंच का मतलब होता है बुझाना या दबाना। क्वेंच बुझाना या दबाना। रिफ्रेन, रिफ्रेन, रिफ्रेन का मतलब होता है परहेज करना। रिफ्रेन परहेज करना। रिब्यूक, रिब्यूक, रिब्यूक का मतलब होता है फटकारना या डांटना। रिब्यूक फटकारना या डांटना। इंटरेस्ट, इंटरेस्ट, इंटरेस्ट का मतलब होता है हवाले करना या सौंपना। इंटरेस्ट हवाले करना या सौंपना।
एक्सप्लोइट, एक्सप्लोइट, एक्सप्लोइट इसका मतलब होता है शोषण करना या फायदा उठाना। एक्सप्लोइट शोषण करना या फायदा उठाना। रिजॉल्व, रिजॉल्व, रिजॉल्व का मतलब होता है ठान लेना या दोबारा हल करना। रिजॉल्व ठान लेना या दोबारा हल करना। रिफॉर्म, रिफॉर्म, रिफॉर्म का मतलब होता है सुधार करना। रिफॉर्म सुधार करना। अस्यूम, अस्यूम, अस्यूम का मतलब होता है मान लेना या कल्पना करना। अस्यूम मान लेना या कल्पना करना। निबल, निबल का मतलब होता है कुतरना या दांत से नोचना। निबल कुतरना या दांत से नोचना। थ्राइव, थ्राइव, थ्राइव का मतलब होता है कामयाब होना, फलना फूलना। थ्राइव कामयाब होना या फलना फूलना। टैंगल, टैंगल, टैंगल का मतलब होता है उलझाना या फंस जाना, जैसे धागा फंस जाता है। टैंगल उलझाना या फंस जाना, किसी धागा, कोई धागा फंस जाना। अनटैंगल, अनटैंगल, अनटैंगल का मतलब होता है सुलझाना, धागा सुलझाना, अनटैंगल। अनअर्थ, अनअर्थ, अनअर्थ का मतलब होता है खोद निकालना। अनर्थ खोद निकालना। कंपीट, कंपीट, कंपीट का मतलब होता है मुकाबला करना। कंपीट मुकाबला करना। वाई, वाई, वाई का मतलब होता है देखा देखी करना या होर करना। देखा देखी करना या होर करना। हाप, हाप, हाप का मतलब होता है फुदकना, एक पैर से कूदना। हाप फुदकना या एक पैर से कूदना। काफ़ी सारे लोगों को यह कंफ्यूजन हो सकती है मे बी कि एच ओ पी होप, इसका प्रोनाउंसिएशन होप हो सकता है, लेकिन नहीं, इसका सही प्रोनाउंसिएशन है हाप। दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा कि आप इस वर्ड्स को याद कैसे कर सकते हैं। बहुत ही इजी है, 40 वर्ड्स को याद करना इट्स एन इजी टास्क, बहुत ही सिंपल है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, आसानी से याद हो जाएगा। आप चाहे तो एक से दो बार इस वीडियो को देख लीजिए, आपको वैसे ही सारे वर्ड्स याद हो जाएंगे। लेकिन आपके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में Pdf लिंक दे दूंगा, उस लिंक को विजिट कीजिएगा, Pdf वहां से डाउनलोड कीजिएगा, उस Pdf को अपने फ़ोन में ओपन कीजिएगा और सारी वर्ड्स आपको वहां पर भी मिल जाएंगे। उन सभी वर्ड्स को आप अपने नोटबुक में नोट कर लीजिए और दिन में एक से दो बार देख लीजिए, बहुत ही आसानी से याद हो जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है।